आपका एकजम के लिए अभी तयारी पुरा जोर सोर्ष से चल रहा होगा तो इसलिए उसमें हेल्प करने के लिए हम आज आपका जो भी इंपोटन कोईसिन सब डेरेक्ट टेक्स उसको लेकर आए हैं में लिए इसको क्या बलते हैं यहाँ पे हम ट्राइ किये हैं कि आपका मैक इसको आप छोड़के जा सकते हैं कि यहाँ पर हम मैक्सिमम आपका प्रोविजन और कॉणसेप्ट यहाँ पर कभर किये हैं यह जो क्वेस्ट सब कुछ है ठीक है आपके लिए इंपोटन क्वेस्टन है यह आपका लॉंग टाइप भी आ सकता है यह जो प्रेफर करके जा सक के लिए जो टाइम भूत कम रहता है मैं लिए इस बार डीटी के लिए टाइम थोड़ा कम है तो इसलिए हम यहाँ पे लिएर क्वेस्टन डाल दी है तो आप इसको देखकर जा सकते हैं आपको मिल जाएगा हमारा टेलिग्राम चैनल में वहाँ पर सब कुछ हम डालते हैं जैसे डारेट टांगुच का क्वेस्टन बूग, इंडलेट टांग्स का कॉछेस्टफल बूग है और अल्रेडी हम आईड़ीटी का जो भी इंपरेटन निलिस्ट है उसको भी ढाल चुके है अगर आप नहीं देखे हैं तो उस वीडियो का लिंक रिकार चैनल में है और व करें कि अभी उनको दिकत का फेस हो रहा है क्योंकि अभी टाइम नहीं है और उनका पढ़ाई इतना अच्छा नहीं हुआ है अगर यह वीडियो अगर आप लिंक सेंड कर दीजें ताकि वह भी पास हो जाएक तो उसका दूढ़ा आपको पास हो जाएगा अगर आपको आपको पास हो यह जाएक अच्छा लगता है जब कमें और आप लाइक कर ये तो चलो हम यहाँ पर discussion कर लेते हैं यहाँ पर कुछ important बात है जो कि हम discussion करेंगे तो आप वीडियो में बने रहे हैं तो आपको पता चलेगा अगर आप directly वहाँ पर important list लेकर चले जाएंगे तो वहाँ पर दिक्कत हो सकता है पहले यह वीडियो को देख लीजिए उसके बाद आपको क्या क तो आपका अगर देखेंगे जो पहला chapter basic concept है नाम का ही basic concept है इसमें आपका tax rate जो रहता है ना तो वहाँ पर special tax rate रहता है जैसे 115 BAC, 115 BAB and BAD, BAE ठीक है भी double है वो जो concept के उपर question जो है important question है ठीक है important question है तो हम डाल दी है यह जो important question आप इसको cover करके जाना पड़ेगा important है यह है वहाँ पर हम MT है important question MT के उपर है और कुछ ACZ के related जो important question है और एक है जो exempt income के related जो भी expenses आपका बहुत सारा individual question है जो की concept के उपर आता है प्रोविजन के उपर आता है तो उसको तो डालना पड़ेगा प्लस जो बड़े question है जो भी total income आपका tax liability compute करने के लिए पूछता है तो वह question में डाल है तो इसलिए थोड़ा ज्यादा यहाँ पीजबीप पीजबीप इससे भ आपको प्रोविजन आपका कवर हो जाएगा maximum provision concept भी कवर हो जाएगा तो वह question डाले हैं और कुछ important tricky question भी डाल दिये हैं तो अगर आप इसको देखके जाएंगे तो आपका कवर हो जाएगा उसके बादे income from order source तो यहाँ पे simple chapter है but question बहुत ज्यादा है question यहाँ पर यहाँ प आपका किसमें आ जाता है बड़े-बड़े question में कभी-कभी पूछ लेता है तो इसलिए जितना भी question है tricky या different types of question है वहाँ पर हम एक-एक करके डाल दी है तो आप इसको देखके जा सकते हैं उसको setup एंड carry forward यह भी इतना important नहीं है बट यह setup में आज जो MCQ में आ सकता है आप बड़ा question में पूछ लेता है setup के लिए ठीक है तो इसलिए आपका जो भी बड़ा question है वहाँ पर भी इसका यूज है तो इसलिए आप इसको भी तरेफर करना पड़ेगा आपका math का question में भी इसका यूज होता है तो इसलिए यह भी important है उसके बाद है चाप्टर 6 है तो होता है तो इसलिए चाप्टर 6 है का यूज हर जगा होता है तो आप इसको देखके जा सकता है और maximum यहाँ पर deduction का section कवर हो जाएगा ठीक है और जो income-based deduction है एक टॉपिक के रिलेटर नहीं है यहाँ पर ऐसे नहीं है कि एक टॉपिक के रिलेटर सब क्वेशन है नहीं है तो है तो अलगर यूझी है एक तो इसलिए है यहाँ इसलिए फड़ा यहाँ ज्यादा पड़ेशन है फिर आपको जितना ब toughest चॉपित्वेशन है कि नहीं es यहां पर कॉम कुखेशन था बाट आपका जो बिजनेश ट्रस्ट है यहां investment रॉस्ट इंवेश्ट में दाल दिया हो गया है क्वेस्टिन अलब क्वेस्ट ना यहां पर पिजनेश ट्रस्टं में लिए अन्ड यहां गळाने आता है प्राक्टिकल कुछेटों भी है एंड एक तो इसलिए यह question आपको देखके जाना पड़ेगा इसमें से आ जाता है question ठीक है question यहाँ पर strictly इसको देखना पड़ेगा student इसको छोड़ देते हैं बट इस चाप्टर का अगर आप यह बाला question देख लेंगे आपका जो टेबूल में डाल दिये हो रिविजन वीडियो में टैक्स प्लानिंग, टैक्स मैनेजमेंट, टैक्स इभाज़न, टैक्स आवड़ेंस जो चारों के जो भी डिफ्रेंसे से उवो टेबूल अगा देख लेंगे तो आपका पुरा हो जाएगा ठीक है उसके बादे टैक्सेशन अब डिजीटल ट्रांजक्शन यह चाप्टर को द इसलिए देखके जाना पड़ेंग, टैक्स आपको तो बताए है यहां वे कितना सेक्शन होता है टीडियेस में, सिपी स्में, हमको थोड़ा ज्यादा लगता है कि टीचस पार्ट में क्वेस्टन आता रहता है क्यूंकि आमेंडमेंड में वहां पर आता है जो टूजीरो सि कि हैं कुछ फोटी question है तो उसको देखे जाना पड़ेगा क्योंकि यह चोटे-चोटे question बहुत बूच लेता है और नया section भी बहुत ज्यादा है तो इसलिए यहाँ पर यहाँ पर प्राटिस ना कर पाए रिटेन प्राटिस नहीं होगा तो भी चलेगा बट देखके जाना तो इसलिए यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर जादा है फिर भी आपको देखे जाना पड़ेगा ठीक है और यहाँ पर हम ट्राइक की हैं कम से कम question डालने के लिए उसको थोड़ा देख लेना अंड यहाँ पर चार question है यहाँ आपका में लिए assessment procedure में कवर हो जाता है बट हम क इसलिए आपको अगर वहाँ पर लगेगा कि सारी यह वाला question भी important था अबर क्योंकि नहीं डाले हैं क्योंकि DRC में हम सब कुछ यहाँ पर DRC में ढाल दिए तो इसलिए आपको अगर यहाँ पर मिलेगा DRC related कुछ question आप वहाँ पर tension मत लेना क्योंकि उसके रिलेटर जो भी question है वहाँ पर पहुच ज्यादा chapter था तो इसलिए नहीं डाले है यह question अगर देखेंगे तो वहाँ पर आपका कवर हो जाएगा जैसे लेकुडेटर जब आपको होता है किसे यह साथ सेम है बर लेकुडेटर जैसे आपको होता है तो वहाँ पर क्या होगा जब बंद हो जाता है provision to counteract on ethical taxes क्योंकि यहाँ पर आपका एक तो आपका penalty chapter खतम कबर हो जाएगा और दूसरा है आपका यहाँ पर prosecution chapter और तीसरा है आपका black money बाला तो black money में आपका last बाला जो भी question है लगवग आपको लग रहा है कि यह 21 या 22 से सुर्व होकर जो भी question है उसको थोड़ा रेफर क है फिर भी इसको आपको देखना पड़ेगा IBS में एसे question आ सकता है तो इसलिए डीटीव में भी आ सकता है फिर भी ज्यादा important हमको लगता है IBS के लिए जो साथ question है उसको थोड़ा देख लेना है उसको बाद एक chapter है case study based question है तो जितना भी question वहाँ पे 10 question था तो सब कुछ question क cover हो गया है इभेन यह भी जो question 9 cover हो जाता है फिर भी यहां पर थोड़ा क्या हुआ है कि जो नेम है आसे सिगा वो चेंजर से प्रोविजन है बट नेम चेंजर से तो हमको लगा यह question थोड़ा देख लेना हमारा question bank से जो question 9 को थोड़ा देख लेना बाकि जो भी 9 question है वह सब कुछ cover हो जाता है हमारा question bank में तो उसको नहीं देखना पड़ागा question 9 भी उसका provision जो भी है cover हो जाता है फिर भी एक बाद देख लेना ठीक है उसके बाद है transfer pricing यहां पर तो आपका जो international taxation part है बहुत important है तो इसलिए हम थोड़ा यहां पर ज्यादा question डाले है थाकि आपका international taxation क include हो गया है तो वहां पर ज्यादा question आ गया है तो यह जो first five question है यह आपका residential status chapter का है उसके बाद remaining जो भी है question है यहां पर भी थोड़ा ज्यादा हम डाले है question क्योंकि आपको practice करने के लिए मिलेगा और वो question थोड़ा student का दिक्कत होता है फेस कते हैं जब exam में आता है क्योंकि special rate जो होता है ना तो वहां पर 115A, 115AD, 115ACAB, 115A,44DA यह जो question सब कुछ है ना वहां पर दिक्कत होता है और international taxation में जो non-reasing taxation का presumptive basis question वह भी cover हो जाता है तो maximum हम try की है यहां पर question डालने के लिए ताकि student को easy होगा यहां पर exam में कोई भी दिक्कत फेस नहीं होगा तो यहां पर हम try क को benefit आ जाएगा उसको advanced rolling यहां पर तो यह theoretical chapter है अगर आप revision करेंगे तो sufficient है फिर भी हम तीन चार जो question था आपका case study best question उसको डाल दी है तो दिक्कत कुछ नहीं होगा उसको यह तीनो चप्टर है यह आपको पहले revision करना है ठीक है revision करके जो question है वहां पर marking कर लेना है ठीक है ज question जितना हमारा question bank में है जितना question तो revision book में हमारा जितना भी question related provision है वहाँ पर आपको marking कर देना है जिससे आपको पुरा easy हो जाएगा ठीक है जिससे आपको पुरा easy हो जाएगा कोई भी दिक्कत face नहीं करने के लिए मिलेगा ठीक है कोई भी दिक्कत face करने के लिए नहीं मिलेगा तो all आपका यहां पे question important है फिर भी आपको revision करने के बाद आपको पता चल जाएगा ठीक है रिविजन करने के बाद आपको पता चल जाएगा फिर भी हम try कर रहे हैं इसके उपर एक वीडियो बनाने के लिए ये तीनों के उपर आपको अगर कोई दिकत फेस होता है तो हम आपके ल मेहनत कर रहे हैं हम अभी मेहनत करते हैं हाम मेहनत करते हैं सबस्क्रावर अब है किया आपको पासक्रना। तो इसलिए हम आपको सब कुछ benefit प्रोबाइट कर रहे हैं तो आप जब पास करेंगे तभी जाकर मेरे को gift मिलेगा वही हर रहेगा हमारा man gift रहेगा हमको कुछ नहीं चाहिए आपसे बट आप जब पास करते हैं तो वह जब हमारे साथ share करोगे तभी जाकर हमको असली उसी मिल हमारा student पास हो गए है और कुछ नहीं चाहिए तो इस वीडियो को share कर रहे है तो उनके साथ अब share करिया ताकि वह भी थोड़ा उनको confident मिलेगा जो फियर लग रहा है तो फियर भी नहीं लगया बहुत ज्यादा message मेरे पास आ रहा है कि सार अभी time नहीं है 20 दिन है कैसे करें भीनेंगे तो बहुत ज़ना message जा रहा है तो हम try कर रहे है उनका जवाब देने के लिए हो जाता है क्योंकि हुँ ज़्याता मैसेज्स घर काम भी भूबभ ज्यादा हैं तो हम राइक करते हैं जितना जल्दी हो सगया उनके पास जो भी उनका answer देने के लिए तो आज के लि कि अरुवरी मिन 딱 Y boy